Good morning students. जैसा कि आपको, आपको पहले से पता है कि अभी हम Direct speech को Indirect speech में बदलना अभी हम पढ़ा रहे हैं आप लोगों को। तो देखिए, Direct speech को Indirect speech में जो बदलने वाले सेंटेंस होते हैं वो प्रायः तीन प्रकार से आते हैं, तीन फॉर्म में आते हैं। तो आज हम बता रहे हैं आप लोगों को कि Change Of Person, Change Of Person हम कैसे करेंगे। थोड़ा पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए। If the subject of reporting verb is in the, if the subject of reporting verb is in the third person, यानी he, she, it या कोई व्यक्ति का नाम, यदि रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट, यदि रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट कोई थर्ड पर्सन हो, थर्ड पर्सन यानी जैसे ही, शी, इट या कोई व्यक्ति का नाम हो, and the subject of subject of reported speech is in the third person, जैसे ही शी इट या कोई व्यक्ति का नाम। ध्यान दीजिए, if the subject of reporting verb is in the third person यानी ही शी इट या कोई व्यक्ति का नाम हो, और the subject of reported speech is in the third person he she it या किसी व्यक्ति का नाम हो, तो Indirect speech में कोई परिवर्तन नहीं होगा। Also there is no change in the indirect speech. इसका मीनिंग ये होता है कि यदि रिपोर्टिंग Verb भी आपका थर्ड पर्सन में हो, यदि रिपोर्टिंग Verb भी आपका थर्ड पर्सन में हो और रिपोर्टेड स्पीच भी आपका थर्ड पर्सन में हो, तो जब हम Indirect, जब उसको Direct को Indirect करेंगे तो Indirect speech का, Indirect speech में जो रिपोर्टेड स्पीच का जो कोई भी जो पर्सन है उसमें कोई चेंज नहीं होगा। इसका मतलब यही होता है कि यदि रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट थर्ड पर्सन में हो, थर्ड पर्सन यानी ही शी इट या किसी व्यक्ति का नाम हो रिपोर्टिंग Verb का, और ठीक उसी प्रकार यदि रिपोर्टेड स्पीच का भी जो सब्जेक्ट है वह भी यदि थर्ड पर्सन यानी ही शी इट या किसी व्यक्ति का नाम हो, तो जो, तो रिपोर्टेड स्पीच का जो आपका पर्सन है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, वो ज्यों का त्यों Indirect में आ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल देखिए, मतलब रिपोर्टिंग Verb और रिपोर्टेड स्पीच यदि दोनों का सब्जेक्ट थर्ड पर्सन में हो, दोनों का सब्जेक्ट थर्ड पर्सन में है हो, तो Indirect speech में रिपोर्टेड स्पीच का जो भी पर्सन है उस, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। रिपोर्टेड स्पीच का जो पर्सन है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। एग्जाम्पल देखिए, जैसे he said, he said He said she is cooking. ध्यान दीजिए यहाँ पर हमने जो लिखा ऊपर में कि रिपोर्टिंग Verb का पर्सन थर्ड पर्सन में हो और रिपोर्टेड स्पीच का पर्सन भी थर्ड पर्सन में हो, तो रिपोर्टेड स्पीच का जो सब, जो सब्जेक्ट है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर, अब यदि इसका Indirect करते हैं तो इसका हो जाएगा he said, और बताया था आपको कि इन्वर्टेड कामा के लिए दैट का हम यूज़ करते हैं, ठीक है। ये दैट कहाँ से आया, he said that, ये दैट जो आया इन्वर्टेड कामा के बदले में हम यहाँ दैट लगाते हैं, तो he said that. अब देखिए सी भी जो है आपका थर्ड पर्सन में है, इसलिए उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, सी का सी ही रहेगा। और चूँकि रिपोर्टिंग Verb जो है पास्ट टेंस में है तो ए इज का वाज हो जाएगा, शी वाज कुकिंग, बस यही आपका चेंजिंग होगा, ठीक है। आप देख रहे हैं यहाँ पर, आप यहाँ देख रहे हैं, ध्यान से देखिए कि ये जो है रिपोर्टिंग Verb है और इसका सब्जेक्ट जो है ही थर्ड पर्सन में है। और फिर रिपोर्टेड स्पीच के अंदर, रिपोर्टेड स्पीच में देखिए ये सी भी जो है आपका थर्ड पर्सन में है, यानी दोनों बाहर और भीतर दोनों थर्ड पर, थर्ड पर्सन में है, तो पर्सन में कोई चेंज नहीं होगा। सी है यदि तो सी ही रहेगा, किंतु टेंस में परिवर्तन होगा। रिपोर्टिंग Verb यदि पास्ट टेंस में है तो इज जो है यहाँ वाज हो जाएगा। एक सेंटेंस और लीजिए, रवि सेड, इन्वर्टेड कॉमा लीजिए, he will be a doctor. ध्यान दीजिए यहाँ पर ध्यान दीजिए ठीक से, ये रवि जो है थर्ड पर्सन में है, जो रिपोर्टेड, जो रिपोर्ट आपका जो इन्वर्टेड कॉमा के जो बाहर वाला सेंटेंस है ये आपका रिपोर्टिंग Verb है, ठीक है। और इन, हम बता दिए थे आप लोगों को कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला जो सेंटेंस का पार्ट होता है वो रिपोर्टिंग Verb कहा जाता है, और रिप-, और इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो होता है रिपोर्टेड स्पीच होता है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर ये जो रवि सेड, ये जो है जो आपका ये रि-, रिपोर्टिंग Verb है और इसका जो सब्जेक्ट है रवि वो थर्ड पर्सन में है, ठीक है। और फिर हम रिपोर्टेड स्पीच का जो पर्सन है वो भी थर्ड पर्सन में है, ठीक है ना। तो यदि दोनों का पर्सन यानी रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट और रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट यदि दोनों थर्ड पर्सन में हों तो Indirect speech जब हम करेंगे तो रिपोर्टेड स्पीच का जो सब्जेक्ट है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, यानी ही है तो ही रहेगा। तब इसका Indirect क्या होगा, Direct होगा रवि सेड। अब इन्वर्टेड कॉमा के लिए हम यहाँ दैट लगाते हैं। और अब देखिए ही जो है, ही चूँकि दोनों साइड में रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट भी थर्ड पर्सन में है और रिपोर्टेड स्पीच का पर्सन भी थर्ड पर्सन में है, इसलिए ही में कोई परिवर्तन नहीं होगा, इसे ही है तो ही रहेगा, दैट ही। और खाली इतना ही होगा कि यहाँ देखते हैं रिपोर्टिंग Verb जो है आपका पास्ट टेंस में है तो आपका Verb में परिवर्तन होगा, ठीक है। Verb, Verb यदि रिपोर्टिंग Verb पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच का Verb भी पास्ट टेंस में हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर हो गया वुड, और बाकी सब ज्यों के त्यों लिख दीजिए बी ए डॉक्टर।
अब देखिए जो दूसरे प्रकार का, अब देखते हैं और फिर मतलब जो दूसरे प्रकार का जो आपका Direct speech होता है उसको देखिए। If the subject of reporting verb, reporting verb is in the, is in the is in the third person, जैसे ही, शी, इट या कोई व्यक्ति हो, तो if the subject of reporting verb is in the third person, he, she, it या कोई व्यक्ति हो, and the subject of, of reported speech, reported speech is in the, is in the first person, first person, जैसे आई या वी यदि होता है, ध्यान दीजिए, if the subject of reporting verb is in the third person, he, she, it या कोई व्यक्ति का नाम हो, रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट, और and the subject of reported speech is in the first person और आई और वी हो, तो, तो आपका क्या होगा, तो तो आपका चेंजिंग वहाँ पर होगा। तो ये आई और वी जो है, I we will be change in the indirect speech. देखिए कंडीशन यही है कि if the subject of reporting verb is in the third person, यानी ही, शी, इट या कोई व्यक्ति का नाम हो, रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट और जो रिपोर्टेड स्पीच यानी जो इन्वर्टेड कामा के अंदर and the subject of reported speech is in the first person I we हो, तो I we will be change in the indirect speech. अब एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल देखिए, जैसे मान लीजिए ही सेड, इन्वर्टेड कमा लीजिए, I will be a doctor. ध्यान दीजिए यहाँ पर जो यहाँ कंडीशन है आपका कि subject of reporting verb is in the third person. ये देखिए रिपोर्टिंग Verb है और इसका सब्जेक्ट जो आपका है ही, ये थर्ड पर्सन में है। और फिर देखते हैं इन्वर्टेड कामा के अंदर जो रिपोर्टेड स्पीच है उसका, उसका जो सब्जेक्ट है इन्वर्टेड कामा के अंदर जो रिपोर्टेड स्पीच है उसका जो सब्जेक्ट है आई। तब ये आई जो है आपको बदलेगा।
आई बदलेगा, किसके अनुसार बदलेगा? ही के अनुसार। तो आई का क्या हो जाएगा? ही हो जाएगा, यानी आई हो जाएगा। यदि रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट यदि थर्ड पर्सन में है तो रिपोर्टेड स्पीच यानी इन्वर्टेड कामा के अंदर जो सब्जेक्ट यदि फर्स्ट पर्सन है तो वो बदल करके थर्ड पर्सन हो जाएगा। तो देखिए इसका हो जाएगा ही सेड और इन्वर्टेड कामा के बदले में दैट लगाते हैं। अब ये जो रिपोर्टेड स्पीच का जो पर्सन आई जो है, ये आई बाहर में थोड़ा बाहर में ध्यान दीजिए, बाहर में देखना पड़ेगा कि रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट थर्ड पर्सन में है तो इन्व-, तो इन्वर्टेड कामा के अंदर जो सब्जेक्ट है आपको आई, वह भी बाहर के जैसा थर्ड पर्सन हो जाएगा, यानी आई का ही हो जाएगा। अब चूंकि रिपोर्टिंग Verb पास्ट टेंस में है इसलिए विल का वुड हो जाएगा, ही वुड बी, बाकी सब्जेक्ट का दिल के दीजिए। यही है दूसरा नियम, यही है, ठीक है ना। तो देखिए फिर से आप इसको थोड़ा माइंड में कंसेप्ट कर लीजिए कि यदि आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, आप ऐसे याद रख सकते हैं, यदि मान लीजिए ये पार्ट हुआ रिपोर्टिंग Verb का, ये पार्ट हो गया रिपोर्टिंग Verb और ये पार्ट हो गया रिपोर्टेड स्पीच, रिपोर्टेड स्पीच का। तो यदि मान लीजिए रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट यदि आपका ही है, सी है, ईट है या किसी व्यक्ति का नाम है, काहे कि किसी व्यक्ति का नाम भी थर्ड पर्सन में ही माना जाता है, और, और रिपोर्टेड स्पीच का जो सब्जेक्ट है यदि आई है या वी है, ठीक है, आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि यदि रिपोर्टिंग Verb में जो रिपोर्टिंग Verb का जो सब्जेक्ट है ही, सी, ईट या राम है और रिपोर्टेड स्पीच का जो सब्जेक्ट है आई और वी है, यदि ऐसा सेंटेंस का पैटर्न रहता है, ऐसा सेंटेंस का बनावट रहता है, तो ये आई जो है आई आपका थर्ड पर्सन हो जाएगा, यानी आई हो जाएगा ही, ठीक है, और वी भी जो है आपका थर्ड पर्सन हो जाएगा, ठीक है। ध्यान रखेंगे इस बात को, यही पैटर्न है। एक और एग्जाम्पल लीजिए, जैसे she said, she said we will go to the market. ध्यान दीजिए, वी आपका भी ध्यान दीजिए यहाँ पर वी बाहर में देखिए क्या है, ये आपका रिपोर्टिंग Verb है और इसका सब्जेक्ट है सी, ठीक है ना, और सी जो है थर्ड पर्सन में है, तो वी का भी क्या हो जाएगा, थर्ड पर्सन हो जाएगा, ठीक है। तो लेकिन वी चूँकि आपका प्लूरल माने प्रोनाउन जो पर्सन है ये आपको प्लूरल है, बहुवचन है, तो, तो देखिए इसका Indirect कैसे हो जाएगा, शी सेड, अब इन्वर्टेड कामा है उसके बदले में दैट रखेंगे और वी का दे हो जाएगा। यहाँ पर आई है, यदि आई था तो ही हो गया, और वी भी, वी का, वी चूँकि प्लूरल है इसलिए वी का दे होगा, ठीक है ना, वी का दे हो जाएगा। और ए और ए विल जो है उसका वुड हो जाएगा, क्योंकि रिपोर्टिंग Verb आपका पास्ट टेंस में है। यदि रिपोर्टिंग Verb पास्ट टेंस में हो है और रिपोर्टेड स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच के अंदर जो विल है वो आपका वुड हो जाएगा, यानी पास्ट टेंस हो जाएगा। तो they would go to market, the market, ठीक है। यही आपका माने पैटर्न हो, पैटर्न Direct टू Indirect करने में आपको मिलते हैं, ठीक है। तो ये सब ध्यान रखिएगा। अच्छा, तीसरा नियम एक और होता है, यदि एक और तीसरा पैटर्न होता है जो हमको Direct टू Indirect करने में आता है, वो भी लिख देते हैं।
तीसरा होता है कि if the subject of reporting verb is in the is in the first person is in the first person first person ध्यान रखिएगा इसको, फर्स्ट पर्सन में कौन कौन होता है, आई होता है और वी होता है, और सेकंड पर्सन में आपका यू होता है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर कि if the subject of reporting verb is in the first person I, we या सेकंड पर्सन यू हो तो and the subject of of reported speech is in the is in the third person, third person में यदि हो, थर्ड पर्सन में, थर्ड पर्सन यानी जैसे ही, शी, इट, दे या दे हो, तो there will, there will, will be no change in the indirect speech. यदि ऐसा होता है कंडीशन तो no change will take place, take place in the indirect speech. ठीक है, इसका पैटर्न क्या हुआ, इसमें क्या लिखा है, if the subject reporting verb, यदि रिपोर्टिंग Verb यानी बाहर में यदि सब्जेक्ट, यदि रिपोर्टेड इन्वर्टेड कामा के बाहर वाला यदि सब्जेक्ट आपका फर्स्ट पर्सन आई, वी या यू हो और इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला सब्जेक्ट यदि थर्ड पर्सन में हो, यानी ही, सी, इट, दे हो, तो Indirect speech में, Indirect जब स्पीच करेंगे, जब Indirect करेंगे तो रिपोर्टेड स्पीच का जो सब्जेक्ट होता है उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता है। ध्यान दीजिए, एग्जाम्पल देखिए। I I said he is reading. ठीक है, ध्यान दीजिए यहाँ पर I said he is reading. थोड़ा गौर कीजिए यहाँ पर जो यहाँ पर लिखा हुआ है वो है कि नहीं। देखिए, if the subject of reporting verb is in the I, we और सेकंड पर्सन। रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग Verb आपका सेड, मैंने बता दिए आप लोगों को कि Direct speech का जो सेंटेंस होता है उसमें दो पार्ट होता है। एक होता है इन्वर्टेड कॉमा के अंदर का पार्ट, एक होता है इन्वर्टेड कॉमा के बाहर का पार्ट। तो इन्वर्टेड कॉमा के बाहर वाला पार्ट जो I said है, ये आपका रिपोर्टिंग Verb है। तो रिपोर्टिंग Verb आपका सेड है, आपका सेड हुआ और इसका सब्जेक्ट हुआ आई, इसका सब्जेक्ट आई। तो इसका सब्जेक्ट आई और आई जो है ये फर्स्ट पर्सन में है, ठीक है। और फिर देखते हैं रिपोर्टेड स्पीच यानी इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वाला जो सब्जेक्ट आपका ही है, ठीक है। तो तब जब हम Indirect करेंगे तो रिपोर्टेड स्पीच का जो पर्सन है थर्ड पर्सन, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। यदि थर्ड पर्सन है वो भी कब होता है, यदि रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट, यदि रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट आई हो, वी हो या यू हो, तो रिपोर्टेड स्पीच का जो सब्जेक्ट थर्ड पर्सन में रहता है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। यानी ही है तो ही रहेगा, सी है तो सी रहेगा, ईट है तो ईट रहेगा, या किसी व्यक्ति का नाम है तो नाम रहेगा, ठीक है। तो अब देखिए इसका क्या हुआ, I said और इन्वर्टेड कॉमा के लिए दैट, और ही जो है इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, परिवर्तन केवल होगा टेंस में। ये इज जो है आपका वाज हो जाएगा, क्यों कि रिपोर्टिंग Verb आपका पास्ट टेंस में है। तो ही वाज रीडिंग।
ठीक है। अच्छा, ये भी ध्यान रखिएगा कि जब हम किसी Direct speech को Indirect करते हैं तो इन्वर्टेड कॉमा हट जाता है और फुल स्टॉप आता है। और एक एग्जाम्पल देखिए, we said, we said they, they are playing football. ध्यान दीजिए, यहाँ पर हम पहले बोल चुके हैं कि यदि रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट आई हो, वी हो या यू हो तो रिपोर्टेड स्पीच का जो सब्जेक्ट होता है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा, जो भी है वही जो है Indirect speech में आ जाएगा। तो देखिए इसे क्या हुआ, टेंस बदलेगा। तो देखिए क्या हुआ, वी सेड और इन्वर्टेड कॉमा के लिए दैट, और इसके बाद में ये जो सब्जेक्ट है ये ज्यों का त्यों रहेगा और खाली होगा एक जो यहाँ पर जो Verb है आर, आर चूँकि रिपोर्टिंग Verb पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच का जो Verb भी पास्ट टेंस में हो जाएगा। ये भी ध्या-, यही ध्यान रखिए, खाली कर-, करना होगा, टेंस बदलेगा कि यदि रिपोर्टिंग Verb का सब्जेक्ट पास्ट टेंस में है तो रिपोर्टेड स्पीच का Verb भी पास्ट टेंस में हो जाएगा। तो चूँकि ये दे प्लूरल है तो आर का वेयर हो जाएगा, दे वेयर, बाकी ज्यों का त्यों लिख देंगे, दे वेयर प्लेइंग फुटबॉल। बस आज भर, आज, आज का क्लास यहीं पे एंड करता हूँ। तब तक के लिए धन्यवाद।